हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Anjali News Corner में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। बहुत छोटी लिस्ट है मेरी ख्वाहिशों की, पहली भी तुम और आखिरी भी तुम हो। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। बड़ी अजीब सी है शहरों की रोशनी, उजाले के बावजूद चेहरे पहचानना मुश्किल है। जो व्यक्ति हर पल दुख का रोना रहता है, उसके द्वार पर तो खड़ा सुख बाहर से लौट जाता है। फिकर, ख्याल, इज्जत देने वाले नसीब से मिलते हैं, कद्र कीजिए। आज का इंसान सच्ची बातें दिल पे नहीं लेता और झूठी दिमाग पे ले लेता है। किसी का सरल स्वभाव उसकी कमजोरी नहीं होता। संसार में पानी से सरल कुछ भी नहीं है, लेकिन उसका बहाव बड़ी से बड़ी चट्टान के भी टुकड़े कर देता है। असल में वही जीवन की चाल समझता है जो सफर में धूल को गुलाल समझता है। मेरे अपनों ने धक्का मारा मुझे डुबाने के लिए, फायदा ये हुआ साहिब, मैं तैरना सीख गया। मुझे गिरते हुए पत्तों ने ये समझाया है कि बोझ बन जाओगे तो अपने भी गिरा देते हैं। इंसान ही इंसान का रास्ता काटता है, बिल्लियां तो यूं ही बदनाम है। शेर खुद अपनी ताकत से राजा कहलाता है, जंगल में चुनाव नहीं होते। तजुर्बे ने शेरों को खामोश रहना सिखाया है, क्योंकि दहाड़ कर शिकार नहीं किया जाता। जो उड़ने का शौक रखते हैं वो गिरने का खौफ नहीं रखते। बरसात गिरी और कानों में इतना कह गई कि गर्मी किसी की भी हो हमेशा नहीं रहती। जिंदगी जला ली हमने जब जैसी जलानी थी, अब धुएं पर तमाशा कैसा और राख पर बहस कैसी। एक बार अगर किसी इंसान पर से भरोसा उठ जाए तो फिर वो जहर खाए या कसम, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर नीयत अच्छी हो तो नसीब कभी बुरा नहीं होता। तजुर्बे ने एक ही बात सिखाई है, नया दर्द ही पुराने दर्द की दवाई है।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग रहने वाला है वो रहेगा येलो कलर, और भाग्यशाली जो अंक है वो नंबर आठ बन रहा है आज के दिन। तो सितारे आपके बारे में कहते हैं कि काम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जानकारी मिलने की वजह से काम से जुड़े परेशानियां दूर हो सकती हैं। मन में कटुता कम हो सकती है। लोगों को देखने का नज़रिया आपका बदल सकता है। आज आप बहुत बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव रहेंगे। अगर आप सत्संग अटेंड करते हैं, सुनते हैं तो उससे और भी ज़्यादा बेटर रहेगा। आप में दीनता आएगी, नम्रता आएगी और आप जो है दूसरों को माफ़ कर देंगे। ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है। इससे जो है आपको सुकून, शांति वगैरह सब चीज़ें मिलेंगी।
आज दूर की यात्रा भी कर सकते हैं, आप पूरी फैमिली के साथ कहीं दूर जा सकते हैं। साथ ही में किसी खास काम के लिए आज आपको बाहर के व्यक्तियों का सहयोग भी लेना ज़रूरी होगा। आज आपको ज़्यादा से ज़्यादा आराम भी फरमाना चाहिए। किसी को उधार दिया हुआ या रुका हुआ पैसा मिलने की संभावना भी बन रही है। ज़्यादातर आज आपका ध्यान इसी चीज़ में रहेगा कि आज आपको पेमेंट्स कलेक्ट कैसे करनी है। रिश्तेदारों और पड़ोसियों के साथ भी किसी गंभीर मुद्दे पर बातचीत हो सकती है। इस चर्चा में आपके द्वारा रखा गया जो मजबूत पक्ष है वो आपके मान सम्मान में वृद्धि दे सकता है। स्टूडेंट जो है वो अपनी पढ़ाई के प्रति लापरवाही मत बरतिएगा, क्योंकि इस समय ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। अगर आप मेहनत ज़्यादा करेंगे तो आने वाले महीनों में जो आपकी परीक्षाएं हैं उसमें आपको बहुत हद तक सफलता मिल सकती है। किसी अनजान व्यक्ति पर विश्वास करना आज आपके लिए नुकसान का कारण बन सकती है, इसलिए आज आपको जो है सावधानी बरतनी होगी। बेहतर तो यही होगा कि आज ज़्यादा मेलजोल ही ना रखें तो ही बेहतर है। आज आपके मन की लगन और जीवन के प्रति आपका डेडिकेशन आज आपको समाधान और लक्ष्य के प्रति बढ़ने की शक्ति देगा। जिन बातों से मानसिक तकलीफ हो रही थी उनके साथ उनके साथ जो है सुलह करने में आप कामयाब रहेंगे। परिस्थितियों को अपने काबू में लेने की वजह से काम में प्रगति दिख पाएगी। जिन लोगों की वजह से परिवार की शांति भंग हो रही थी उन लोगों को दूर करने का प्रयास भी करेंगे। आज आप जो है कहीं बाहर डिनर वगैरह में दोनों जा सकते हैं या फिर फैमिली को लेकर भी जा सकते हैं। परिवार के लोगों की ज़रूरतों को पूरा करने और शॉपिंग वगैरह करने में समय काफ़ी स्पेंड कर पाएंगे। आज रोज़मर्रा की व्यस्ततम दिनचर्या में से कुछ समय सुकून और मौज मस्ती के लिए भी निकालेंगे। घर में रिश्तेदारों का तांता लगा रहेगा। कुछ लोग आज जलन की भावना से आपको भावनात्मक रूप से कमज़ोर करने की कोशिश भी करेंगे, आपके खिलाफ अफवाहें भी फैला सकते हैं। ऐसे लोगों से सावधानी बनानी होगी। विद्यार्थी वर्ग अपनी पढ़ाई से विमुख हो सकते हैं, बाहरी गतिविधियों में उनका ज़्यादा ध्यान केंद्रित रहेगा, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। अगर आपने ऐसा किया तो आपका फोकस बिगड़ जाएगा और आप अपनी पढ़ाई से दूर होते नजर आएंगे। चलिए बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर की। तो आज बिजनेस और करियर कहता है कि दोपहर के बाद स्थितियां आपके लिए लाभदायक बनती नजर आ रही हैं, इसलिए दिन की शुरुआत में ही अगर आप अपने काम को निपटा लेंगे ज़्यादा बेटर रहेगा। जो स्पेशली इंपॉर्टेंट काम है वो सबसे पहले कीजिएगा। रियल एस्टेट से जुड़े व्यक्तियों को काफ़ी धन लाभ मिल सकता है, कई डील्स फाइनल हो सकती है। ऑफिस में अपने सहयोगियों के साथ किसी विशेष कार्य को लेकर विचार विमर्श भी रहेगा। साथ में अगर आप मेहनत करेंगे तो सफलता आपको मिल, मिलती चली जाएगी, कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा आपको।
कार्यक्षेत्र में काम की दिक्कत तो रहेगी, ज़्यादा काम रहेगा, ओवर टाइम करना पड़ सकता है, लेकिन जल्दबाजी के बजाय आपको गंभीरता से और बड़े ही सावधानी से अपना काम कंप्लीट करना है। अपने कर्मचारियों के साथ संबंध खराब मत कीजिएगा, बल्कि आपको जो है उनको जो है थोड़ा मोटिवेट करना चाहिए। उनके काम करने की जो गति है वो धीमी हो सकती है, अगर आप मोटिवेट करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। नौकरी पेशा व्यक्ति को भी अपने काम को पूरी लगन के साथ करने की आज ज़रूरत पड़ सकती है। साथ ही में आज सितारे कहते हैं कि शैक्षणिक क्षेत्र में कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी, यानी कि आज अगर आपका इंटरेस्ट है लोगों को टीचिंग करने का तो आप इस क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं। इसी के साथ ही आज जो है जिनका रेडीमेड का काम है, रेडीमेड गारमेंट्स का, उनको काफ़ी हद तक आज मुनाफा हो सकता है। जो आपके जो ग्राहक हैं वो ज़्यादा खरीदारी कर सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते और बात करते हैं आज के लव लाइफ की। तो लव लाइफ कहती है कि पारिवारिक वातावरण बहुत ही सुखद रहेगा, बहुत ही बढ़िया रहेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं नजर आ रही है। घर के सभी मेंबर जो हैं अपनी अपनी जिम्मेदारियों को ठीक तरीके से निभाते हुए भी नजर आएंगे। साथ ही में आज काफ़ी दिनों से चल रहे विवाह के जो प्रयत्न हैं उनको यश मिल सकता है। अगर आप लव मैरिज करवाना चाहते हैं तो आज आप घर पर बात कर सकते हैं, माता पिता आपके मान जाएंगे और आपकी जल्दी ही शादी हो सकती है। विवाह के लिए बहुत ही आपको रिश्ते आएंगे, बहुत ही तेजी गति से जो है आपकी शादी हो सकती है। दिक्कत वाली कोई बात नज़र नहीं आ रही है। जीवन साथी के साथ अगर आपका मतभेद है तो सॉल्व कर लीजिए, समय रहते आपस में बैठकर सुलझा सकते हैं। घर की बातें ज़्यादातर घर में ही रखिए, स्पेशली जो अगर आप कुछ ऐसी पर्सनल बातें हैं जो नहीं बतानी चाहिए वो मत बताइएगा। अगर कोई तीसरा व्यक्ति इस बात को सुन लेता है तो इसका बात का बतंगड़ बना सकता है, आपकी अफवाहों को बनाकर फैला सकता है। तो आपको कोई भी पर्सनल चीज़, पर्सनल मैटर किसी के सामने नहीं रखना है और दूसरों से शेयर मत कीजिएगा। बात करते हैं अब हेल्थ के बारे में। तो हेल्थ आपकी कहती है कि स्वास्थ्य आपका ठीक ठाक रहेगा, लेकिन खान पान के प्रति लापरवाही बिल्कुल भी मत बरतिएगा। खान पान की चीज़ों पर परहेज रखना है। शरीर में ऊर्जा की कमी की वजह से थकान भी हो सकती है। सिर दर्द कई लोगों का रह सकता है, बदन दर्द हो सकता है, गला खराब भी हो सकता है, इसकी वजह से आपको बुखार जैसी स्थितियां बनती नजर आएंगी। अगर आप इसका सही टाइम पर इलाज करते हैं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। तो चलिए अब अंत में बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको जो है घर से निकलते वक्त जो है कुछ मीठा खाकर निकलना चाहिए। और हाँ, आज आपको घर के आसपास वाले बाहर के एरिया पर जो है पानी से उसको साफ करना चाहिए। इसके साथ ही घर के मुख्य द्वार पर स्वास्थ्य के ओम का चिन्ह लगाकर आप नेगेटिव ऊर्जा को दूर कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।